भाईजान पहले तो सबसे पहले आज के मैच की बात करूं, दिल छा गया, छा गया इंडिया भाई, दिलों पे राज करेगा इंडिया आने वाले टाइम के अंदर।
क्या ये वही बांग्लादेश नहीं है कि जो अभी पाकिस्तान को व्हाइट वॉश करके गई है? बिल्कुल वही बांग्लादेश है, वही शांतु उनका कप्तान है, वही मुशफिक उनका मिडल ऑर्डर में, मोमिनुल, वही जनाब शकीबुल हसन, लिटन दास।
पैट कमिंस और बेन स्टोक्स सर पकड़ के बैठ गए होंगे जिस तरह की परफॉर्मेंस टीम इंडिया ने दे दी है बांग्लादेश को। और भाई अगर इंग्लैंड आ गई इधर तो यकीन मानो सीरीज तो किसी सूरत में भी नहीं जीतेगी, जिस तरह की टीम इंडिया की परफॉर्मेंस है। और
मिडल ऑर्डर में मुशफिक एक सौ इक्यानवे रन, साथ में जनाब लिटन दास और आठवें नंबर वाला मेहदी हसन मिराज। हमारे तो गले की वो हड्डी बना हुआ था, ना निगल सको ना उगल सको, उसी ने सत्तर सत्तर अस्सी अस्सी रन नंबर आठ पे आगे डाले। तो छह सेशन पाकिस्तान को बांग्लादेश ने पिंडी के पहले मैच में फील्ड में रखा। मैच के अंदर कोई मैच ही नहीं है, मैच के अंदर कोई मुकाबला ही नहीं है। वन साइडेड भी शायद इसको कहना पता नहीं जस्टिस कर पाएगा कि नहीं, इंसाफ कर पाएगा कि नहीं। ये वाले अल्फाज जो इंडिया की जो इतनी शानदार परफॉर्मेंस हुई है, शायद कि उसके साथ ये इंसाफ ना कर सके।
भारत के हाथों बुरी तरह पिटने के बाद अब टी ट्वेंटी में अपनी किस्मत आजमाएगी बांग्लादेश। सूर्यकुमार यादव की अगुवाई में अपना दमखम दिखाएगी भारतीय टीम और ऐसे ही रिजल्ट की उम्मीद करते हैं जैसा हमने टेस्ट में देखा। बांग्लादेश को वाइट वॉश करेगी टी ट्वेंटी सीरीज़ में भी भारत। भारतीय स्क्वाड हम सबको पता है, ताज्जुब या अनएक्सपेक्टेड जो चीज़ है वो बस एक है कि वाइस कप्तान गिल को रेस्ट दिया गया है। रणनीति और बदलाव की ज़रूरत ज़्यादा बांग्लादेश को होगी। जिस प्रकार की उम्मीदें लेकर बांग्लादेश यहाँ आया था भारत को भारत में वाइट वॉश करने के, वो सपना टूट गया, तो उसके बाद कोई तगड़ी रणनीति बनाने की कोशिश करेगी बांग्लादेश। टेस्ट हो गया, टेस्ट में टेस्ट वाला सेकंड टेस्ट की बात कर रहे हैं, बिल्कुल टेस्ट नहीं आया। ओडीआई, ओडीआई जैसा माहौल बना दिया था भारतीय टीम ने। अश्विन को मैन ऑफ the series से नवाजा गया, जो कि बिल्कुल वाजिब है। एनीवे टेस्ट हो गया। अभी देखते हैं Pakistani media और जनता में क्या खासी चर्चाएं हो रही हैं भारतीय टीम इंडिया वर्सेस बांग्लादेश को लेकर।
भाईजान पहले तो सबसे पहले आज के मैच की बात करूं, दिल छा गया, छा गया इंडिया भाई, दिलों पे राज करेगा इंडिया आने वाले टाइम के अंदर। कैसा नंगा करके, मैं कहता हूँ स्टेडियम को बंद किया है, बंद करके लाइटें बंद करके पैंटें उतार के पीटा है इनको। वो टीम जो पाकिस्तान को नंगा करके पीट के गई है, उनको नंगा करके इंडिया ने पीटा है। और इंशाल्लाह ये बाकी टीमें इस टाइम उनकी कांपें टांग रही हैं कि हमारे साथ भी ये होगा। ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम भी इस टाइम खौफ के अंदर है कि पता नहीं इस टेस्ट चैंपियनशिप के अंदर होगा क्या, कि जो इंडिया हर टीम का इतना बुरा असर कर रहा है, जो टेस्ट को टी ट्वेंटी नहीं टी टेन की तरह लेके चल रहा है, तो ये बाकी टीमों को क्या हाल करेगा। पाकिस्तान तो दूर की बात है, ये तो अब तो इंडिया का मुकाबला ही दो तीन बड़ी टीमों के साथ है।
और Australia, England, New Zealand, इन टीमों के साथ है।
Australia, England, New Zealand, South Africa.
बाकी टीमें, हमारा जो मुकाबला है वो तो हमारा आयरलैंड जो है, छोटी टीमें जो वेस्ट इंडीज़ वगैरह, ये सारी छोटी टीमें इनके साथ है।
ज़ाहिर सी बात है, देखें इंडिया बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस करता आ रहा है, उनको हराया, वो अपने मुल्क में हारे हुए भी तेरह चौदह साल उनको हो गए हैं, तो इतना आसान नहीं।
बिल्कुल।
ज़ाहिर सी बात है उनको होम कंडीशंस का भी एडवांटेज होता है।
हम्म।
दूसरा उनका एक खौफ तारी हो गया है, उन्होंने बना दिया अपना खौफ दूसरी वर्ल्ड की टीमों के लिए, जो वो यानी कि आसान नहीं है दूसरों को, दूसरी टीम्स के लिए इंडिया को हराना है।
अच्छा।
पैट कमिंस और बेन स्टोक्स सर पकड़ के बैठ गए होंगे जिस तरह की परफॉर्मेंस टीम इंडिया ने दे दी है बांग्लादेश को। और भाई अगर इंग्लैंड आ गई इधर तो यकीन मानो सीरीज तो किसी सूरत में भी नहीं जीतेगी जिस तरह की टीम इंडिया की परफॉर्मेंस है। और 2013 से नहीं हारी तो ये क्या इनसे भी अच्छे अच्छे प्लेयर, लेस्टर कुक भी खेल के गया है, जो रूट, कितने बड़े बड़े इंग्लैंड के प्लेयर आए हैं, लेकिन किसी ने भी इंडिया को इंडिया में हराने की सलाहियत नहीं रखी। अब ये टीम कहाँ से आ जाएगी?
बिल्कुल।
अब देखें पाकिस्तान के साथ इनकी सीरीज़ है, पाकिस्तान को अगर हरा देगी, हमें हंड्रेड परसेंट यकीन है कि इंग्लैंड पाकिस्तान को हरा देगी।
अच्छा।
फिर वो ख्वाब देखेगी जिस तरह बांग्लादेश ने दिया, देखा है जो जाके इंडिया को इंडिया में हराना। फिर बेन स्टोक्स प्रेस कॉन्फ्रेंस पे बैठ जाएगा, फिर देगा स्टेटमेंट जो इंडिया को हम हराएंगे, लेकिन उनके साथ भी वही हाल होना है जो बांग्लादेश के साथ हुआ, जो नजमुल हुसैन शंटू ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है, डरावना ख्वाब डेढ़ दिन में तुम लोगों को वो बुक कर सकती है टीम। <laughs> आप बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बातें कर रहे हो कि यार हम इंडिया को हराने की सलाहियत रखते हैं।
पिछले वाले मैच में तो बहुत ही शानदार जीते, लेकिन उसमें फिर भी थोड़ा सा कुछ ना कुछ, थोड़ा सा मुकाबला कहीं ना कहीं हल्का फुल्का सा एक आधा काउंटर पंच बांग्लादेश मारने में कामयाब हो गया। लेकिन यहां यहां तो कोई मुकाबला ही नहीं है। यहां तो ऐसा वन साइडेड हराया है कि वन साइडेड भी शायद कहना वन साइडेड की तौहीन है। यह तो कोई साइड ही नहीं है, यह तो कोई मुकाबला ही नहीं है, यह तो कोई कॉन्टेस्ट ही नहीं है। There is no match in match, it's it's a huge mismatch. Match के अंदर कोई मैच ही नहीं है, मैच के अंदर कोई मुकाबला ही नहीं है। वन साइडेड भी शायद इसको कहना पता नहीं जस्टिस कर पाएगा कि नहीं, इंसाफ कर पाएगा कि नहीं। ये वाले अल्फाज जो इंडिया की जो इतनी शानदार परफॉर्मेंस हुई है, शायद कि उसके साथ ये इंसाफ ना कर सके कि वन साइडेड इसको कहना, ये कोई उससे भी नेक्स्ट लेवल ही काम हो गया भाई, उससे भी कोई टॉप लेवल का ये काम हो गया। वन साइडेड यहां पे मेरे ख्याल में जस्टिफाइड नहीं है, ये कोई है ही नहीं, कॉन्टेस्ट नहीं है, मुकाबला ही नहीं है। बॉलिंग की बात करें, बैटिंग की बात करें, फील्डिंग की बात करें, कप्तानी की बात करें, अप्रोच की बात करें, इंटेंट की बात करें, गेम प्लानिंग की बात करें, हर एतबार से कोई कंपैरिजन नहीं है, कोई मुकाबला नहीं है। और इंडिया बहुत ऊपर नजर आया, बांग्लादेश बहुत ही नीचे नजर आया। और वो बांग्लादेश है जो पाकिस्तान को व्हाइट वॉश करके गया। मैं अभी कमेंट भी बीच बीच में मेरी आदत है, मैं जरा पढ़ता रहता हूँ क्रिक इन्फो पे, लोग बीच बीच में मजे के कमेंट करते हैं। एक पाकिस्तानी भाई ने भी कमेंट किया और वही बात जो मैं आपसे पिछली वीडियो में भी कर रहा था कि जितना हम टॉप टीम को देखते हैं इतना अच्छा खेलते हुए, और उसने लिखा कि ये बांग्लादेश हमें वाइट वॉश करके गई है कि जो बांग्लादेश पांच सेशन नहीं निकाल सकी। How many? Five session नहीं निकाल सकी। A victory with one and half sessions remaining. आज के दिन का रहता ना यार, डेढ़ दिन, डेढ़ सेशन तो रहता ना आज के दिन का, और ढाई दिन जो है, ढाई से भी ज्यादा, पौने तीन दिन जो है वो तो बारिश की नजर हो गए। आज का भी डेढ़ सेशन रहता है, पौने दो दिन, ये दो पांच सेशन के अंदर एक टीम जीत गई है। तो उसने यही लिखा कि आप जितना हम ये इस मैच को देख के हम सेल्फ इवैल्यूएशन हमें हो रही है कि वेयर do we stand, कहां पे हम खड़े हुए हैं। तो ये कॉमन पाकिस्तानी क्रिकेट फैंस की जो फीलिंग है, आंखें उनकी खुल गई हैं, उनके दिमाग तो पहले ही खुल गए थे, आंखें एवरीथिंग क्वाइट एविडेंट। उसने लिखा कि भाई ये बांग्लादेश की टीम अब हमें व्हाइट वॉश करके गई है घर में, और वहां पे ये पांच सेशन नहीं निकाल सकी, पांच सेशन। तो आप इससे आप अंदाजा लगाइए कि हम कहां पे खड़े हुए हैं और दुनिया कहां पे खड़ी हुई है। तो बात भी बिल्कुल ठीक है। क्या ये वही बांग्लादेश नहीं है कि जो अभी पाकिस्तान को व्हाइट वॉश करके गई है? बिल्कुल वही बांग्लादेश है, वही शांतु उनका कप्तान है, वही मुशफिक उनका मिडल ऑर्डर में, मोमिनुल, वही जनाब शकीबुल हसन, लिटन दास, मेहदी हसन मिराज, वही नहीद राना वगैरह पहले मैच में खेले, इस मैच में उन्होंने कहा जी थैंक यू वेरी मच, आप रेस्ट करें। क्या ये सारे वही प्लेयर नहीं है? जी बिल्कुल वही प्लेयर है, दो हफ्ते पहले पाकिस्तान को हरा के गए। ये तो हमसे तो आउट ही नहीं हो दे रहे थे। पांच सौ पैंसठ रन के पहाड़ जैसे टोटल इन्होंने खड़े कर दिए एक इनिंग में, और पाकिस्तान के लागर बॉलर्स, भागते हुए स्पिनर्स, जब भी देखो टीवी लगाओ बॉलिंग बॉलिंग बॉलिंग, एक सेशन, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, दो दिन उन्होंने पाकिस्तान को पिंडी के मैदान में फील्डिंग में ही रखा। और बॉलर कौन से हैं? शाहीन शाह अफरीदी, नसीम शाह, एक से बढ़ के एक नाम लेते जाएंगे जनाब जिनके सोशल मीडिया पे हाइप है। जिदों टीवी ऑन करो ये बॉलिंग ही करा रहे हैं, बॉलिंग ही करा रहे हैं, बॉलिंग ही करा रहे हैं। अब यहां पे क्या हुआ, छह सेशन पाकिस्तान को फील्ड में रखा बांग्लादेश ने, एक बारी में पांच सौ पैंसठ रन उन्होंने किए, एक के बाद एक, एक के बाद एक पार्टनरशिप। ऊपर से ओपनर से जान छूटे तो मिडल ऑर्डर पकड़ लेता है। मिडल ऑर्डर में मुशफिक एक सौ इक्यानवे रन, साथ में जनाब लिटन दास और आठवें नंबर वाला मेहदी हसन मिराज। हमारे तो गले की वो हड्डी बना हुआ था, ना निगल सको ना उगल सको।
उसी ने सत्तर सत्तर अस्सी अस्सी रन नंबर आठ पे आगे डाले। तो छह सेशन पाकिस्तान को बांग्लादेश ने पिंडी के पहले मैच में फील्ड में रखा।
तो दोस्तों ये है कहानी Pakistani media और जनता की जुबानी। आप कितना एग्री डिसएग्री करते हैं यहाँ हुई बातचीत पर, आपकी कैसी क्रॉस रिएक्शन है, अपनी प्रतिक्रिया दीजिएगा। अगले मैच से, अगली सीरीज से किस प्रकार की उम्मीदें हैं सूर्यकुमार यादव की अगुवाई में, किससे, कौन से बैट्समैन, कौन से बॉलर्स को धमाल करते हुए देखना आप प्रेडिक्ट कर रहे हैं, किसी भी प्रकार की कोई भी प्रेडिक्शन वो भी साझा कीजिएगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।